हलो बच्चो नमस्कार क्लाश्ट पेल्थ का मॉडल पेपर अब मैं हलो बच्चो नमस्कार सामान हिंदी के सभी बच्चे इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे क्योंकि इसमें मैंने मॉडल पेपर पहला ठीक है जैसा कि मैंने आप सभी को कहा था कि 5 मॉडल पेपर आप तो पहला मॉडल पेपर आप लोग का आ चुका है सभी इसको देखेंगे और अगले दिन आप लोग का दूसरा मॉडल पेपर आएगा ऐसे आपको पांच मॉडल पेपर में प्रोवाइड करूंगी उसके बाद आप लोग को और हल सही ठीक है यहां पर आपको हल भी दिया जा तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले देखिए तीन घंटे पंद्रा मिनट का जैसे समय आपको मिलता था वैसे ही आपको समय मिलेगा ठीक है तीन घंटे पंद्रा मिनट का पूडांक होगा और जिसमें कि आपके दस नंबर जो हैं दस आफ्टनली कोश्चन होंगे यहां पर सबसे पहले आप लोगों को पेपर जब आप लोगों को मिलेगा बोर्ड में तो आपको सबसे पहले निर्देश पढ़ना है ठीक है ताकि आपसे कोई भी मिश्टिक नहों सबसे पहले पेपर को अच्छे से पढ़ा करिए तो यहां पर देखिए प्रारम के 15 मिनट पर प्रश्ण पत्र पढ़ने के लिए दिया रहा है और सभी प्रश्णों का उत्तर देना अनिवारे यहां पर लिख दिया है फिर भी आप लोग प्रश्ण पत्र में जाते हो बोर्ड पेपर में जब पेपर देने तो आकर बताते हो कि एक प्रश्ण छूट गया कोई कहेगा दो प्रश्ण छूट गया वो चीज नहीं होना चाहिए ठीक है आप लोग का वो चीज नहीं होना चाहिए सारे प्रश्णों को अगर आपको आता है फिर भी आपको सॉल्व करना है नहीं आता है फिर भी सॉल्व करना है ठीक है ताकि हमको जहां पर पांच नंबर मिलने का ह है वहाँ पर हमको तीन नंबर देने से एक्जामेनर बिल्कुल ना चोके ठीक है तीन नंबर हमको लेना ही लेना है फिर जाकर हमारे अच्छी मांक्स बनेंगे सभी प्रश्णोहित निर्धारत अंक उनके सामने दिये गए हैं आप सब देख सकते हैं कौन सा प्रश्ण कितने अंक का है ठीक है यहां पर पहला प्रश्ण देखेंगे पहला प्रश्ण इस्मृति की रेखाएं कृति है तो किसकी यहां पर चार आपसंद दिये गए हैं जैन तो नास के तो पाक्ष्यान के रच्वाइटा कौन है यहां पर चार अफ्टन दिये गए हैं इस अल्लाख सदल मिस्त्र प्रताप नरायन में स्कासी नाथ खतरी सदल मिस्त्र सही अप्स्वाइब सदल मिस्र ठीक है अगला कोश्चन बहुत ही इंपोर्टेंट सारे कोश्चन है इनको ध्यान से पढ़िएगा तपो भूमी रचना किस विधा की है तो चार आपसन यहां दिये गये हैं आप देख सकते हैं तो उपर न्यासिस में सही आपसन है ठीक है और अगला जो है नागरी प्रचारणी सभाग की अस्थापना दिवेदी युग में हुई है ठीक है सरस्थी पत्रिका का जो है संपादन दिवेदी युग में हुआ है ठीक है अगला कोश्चन देखेंगे गुनाहों का देवता कृति है तो गुनाहों का देवता धरम वीर भारती की कृति है और प् हैं आयोध्या सिंगुपाध्याय हर्योध है ठीक है कौन है अगला कोश्चन देखेंगे हम महाकाब्य है तो हिंदी का प्रसम महाकाब्य पृत्वी राज रासो है ठीक है कौन सा पृत्वी राज रासो अगला कोश्चन देखेंगे साकेत कृती की रचनाकार हैं तो साकेत कृ तो बीशल देवरासो जो है यह आधिकाल का है ठीक है क्योंकि यह सूर्ज आगर पदमावत और यह सब भक्तिकाल के हैं तो इसमें यही आपका विसल देवरासो सही आप सन होगा अगला question रीति बद्ध काब्यधारा के कवी है तो मैंने आप लोगों को पढ़ा भी दिया था रीति बद्ध और रीति सिद्ध रीति मुक्त 10th के लिए मैंने पढ़ाया था उसमें आप लोग देख सकते हैं फिलाल 12th वालों का रीति बद्ध से question नहीं आएगा ठीक है फिर भी जान लीजिए रीति बद्ध काब्यधारा के कवी है के 110 ठीक है यह model paper है पिछला model paper है इसलिए जो है इसमें नहीं दिया हुआ है अगला जो है तीसरा प्रश्न निमने लिखित अवतर्डो को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों के उतर दीजिए यादि कि आपको यहाँ पर गद्यांस पढ़ना है जि inclusive प्रश्न पूछाज गया है पांच प्रश्ण इससे पूछ गया है इस गद्यांस को पढ़कर आ आपको दो दो नंबर मिलेगा तो आए देखते हैं आप लोग गद्यांस को अच्छे से पढ़ लेजिएगा ठीक है उसके बाद यहां पर देखिए अंसर देने का प्रस्तुत गद्यांस के माध्यम से लेखक ने क्या बताया है तो यहां पर जो भी आपको लगे उसको आपको बताना है ठीक है यह कॉंसी चैप्टर का है राष्ट का स्वरूप ठीक है राष्ट का स्वरूप ठीक और लेखक कौन है लेखक वासूदेव सरण अग्रवाल ठीक वासुदेव सरण अग्रवात ठीक है अब इसका रेखांकित अंस की ब्याख्या जो पूछा जा रहा है इसका अंसवर आपको कैसे देना है रेखांकित अगर रेखा नहीं तो इस तरह से ब्लैक किया हुआ रहेगा देखे इसी द्रड़ भित्ती पर राष्ट का भवन तयार किया जाता इसी चट्टान पर राष्ट का चिरजीवन आश्रित रहता यहां तक आपको रेखांकित अंस की ब्याख्या करना है ठीक है अग्ला देखे आपको पांच कोस्च संदर्व आपको पता है प्रस्तुत गद्यांस हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी से संकलित इस पाठ्य से है इसके लेखक यह है ठीक है इस तरीके से इसको लिखना है अगला जो है आपको कुछ उपसर्ग या फिर समास कुछ भी पूछा जा सकता है लेकिन बाहर से नहीं इस आपके गद्यांस से ठीक है जैसे कि यहां पर अधिकार और अनुराग में उपसर्ग छांटित तो अधी ठीक है अधी अनु ओ यह उपसर्ग हो गया ठीक है इसमें अगर आपको मालीजी उपर का नहीं आता है तो नीजे का आप कर सकते हैं फिलाहल आपके इस ले मनें यह तो इसको छोड़ देते हैं क्योंकि यह निंदा से है ठीक है हमारा चौथा प्रश्ण जो है निमलिखित पद्यांसों को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्णों के उत्तर दीजिए आपको जैसे आपने कद्यांस पढ़ा वैसे आपको पद्यांस पढ़ना है लिकिन हां पद जान जैसे आप लगोगे तो इसलिए अगर आपने सिलेबस बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो दो तीन चैप्टर मैंने एक वीडियो बनाया है इंपोर्टन टॉपिक का उसमें आप दो तीन चैप्टर मैंने इंपोर्डन के लिए दिया है उसको आप जाकर देखो उसमें उसमें पढ़ाया इसको आप जाकर देखो इसको पढ़होंगे आप यहां पर प्रश्न यहें प्रश्न दिए गए फ़ियों चैप्र तो देखिए यहां पर कोई अलग रे वो नहीं किया है कि इतने का ठीक है तो आपको उपर योग्त यानि उपर के पूरे पद्यांस का आपको ब्याख्या करना है देखिए आपको जैसे कि मैंने बताया कि जब तक अर्थ नहीं पता होगा कुछ भी नहीं आएगा अब इसका पूरे का आपको ब्याख्या करना है ठीक है दो नंबर आपको मिलेगा फिर नाइका पॉन से लज्जा सील महिला के प्रति कैसा अचरण अपनाने के लिए कहती है तो अगर आपको आता है फिर भी आप लिखिए गा नहीं आता है फिर भी इस तरह से स्टार्टिंग करके भाती है तो अगर आपको आर्थ पता है तो आसानी के साथ कुछ नहीं है मिल्कुल कि दिए तो रहां कि अंस़की जैसा कि मैंने बताया यहां पर आप देख सकते हो इतने का अ फिर इतने का अपको ब्याख्या करना है आगी अगे अब यहां पर जलद वा ब्योम सब्दों के दो दो परियाव्याची लिखे जैसे जलद का बादल पयोद ब्योम का आकास अंबर नभ जो भी इस तरह से लिख सकते हैं उसके बाद देखे अगला है अगर यह वाला नहीं आएगा तो आप नीचे में मैं कब कहता हूं जग मेरी दूरधर गत के अनकूल बने मैंने आहूती बनकर देखा से है इसको आप कर सकते हो ठीक है अथवा वाले का देखे अथवा का जो है उसका प्रश्ण यहां पर दिया ह रहेंगे तिल लेखक दिये रहेंगे आपको एक का जीवन परचाय लिखना रहेगा ठीक है तो इसका भी मैंने इंप्रोटन टॉपिक का जो वीडियो बनाया उसमें सारी चीजे दी गए उसको आप पढ़िए कम से लेवस में आप अच्छे से तैयारी कर लोगे निमलिखि कहानी से कोश्चन पूशा जा रहा है कहानी को तीन दी हुई है दो पढ़ेंगे काम हो जाएगा ठीक है दो कहानी पढ़ना इंप्वर्टन है कहानी के ततों के आधार पर धुरुई यातरा कहानी के समयख्छा कीजिए ठीक है या फिर पंचलाइट कहानी का उद्देस अप खंड़कावे कि जिला की अनुसार करना है तो इसे ले बश का वीडियो देखकर उसमें समझ सकते हैं कि वह जला वाले बच्चों को कौन सा हमरा संस्क्रित से है संस्क्रिट गध्यान से है और यह जो है इसमें ग्रामर है और संस्क्रिट दर्शिका से कुछे गए हैं तो यहां पर आप सकते हो कि संदर्व सहीत हिंदी में अनुवाद कि इसके यहां पर देखे यह कौन से पाथ है इसको देखेंगे आपके इसको देखेंगे आहें नहीं है भोजस्ययों दार्यम से है यहां जो है अधवा करके भी दिया है ठीक है फिलाल तो आपका पेपर अभी आएगा 2030 में आपके सिलेबस से होगा ठीक है लेकिन यह आपके सिलेबस में नहीं था भोज़स्योदारम से रेडियोस हुआ है और महामना वक्ता धार्मिकों नेता पटूपत यह जो है आपका महामना मालवियस है ठीक है अगला यहा अनुवाद करना है तो यह आपका जो है भफासित रतनान से श्लोक है आपका इसका आपको संदर्व और अनुवात करना है ज crochet तर पूछा जाता है दो नूठीक है इसके लिए आपको साथ नंबर मिलेंगे अगला हमा दस्वा कोश्चन मुहावरे और लोकोक्ती से है सिर नीचा होना यानि सरम से जुग जाना कोई भी अर्थ लिखती हुए वाक्य का प्रयोग करना है यानि अपना घर समझना आम खाने ह या पेड़े गिनने है ठीक है इतने आप अच्छे से कर लो ठीक है दो नंबर यहां पर आपको मिलेंगे अगला जो कोश्चन है देखिए निमलिकी सब्दों में संधिविक्षेद के सही विकल्प का चैन कीजिए तो संधिविक्षेद यानि की देवालया का संधिविक्ष इंद्र हो गया इत्यादी का इतिधन आदी होगा तो जहां पर आपको इतिधन आदी मिले उसको टिक कर दो ठीक है इस तरह से आपको करना है निमलिके सब्दों में विभक्तिवा वचन का चैन कीजिए तो आपको इसमें जो चैन करने पर विभक्ति वचन मिले उसको करिए फिलाल आपका ये सब कुछ नहीं आएगा ठीक है आपका आएगा आत्मन नामन ठीक है तो यही दोनों आप तैयार करो आत्मन नामन अगला कोश्चन है निमने लिखित सब्द युगमों का सही अर्थ चुनकर लिखे ठीक है सही अर्थ चुनकर आपको लिखना है ये दो सब् मिलता हुआ हो, उसको आपको करना है जैसे आकार और आकर, तो क्या होगा इसका आकरिती और खाण ठ poderia आग इसका क्या होगा यहाँ पर चार आप संदिये हुए हैं, तो आपको जो जो सही लगे उसको आप लिकर इसमें, ठीक है अचल और पात लिखना है ठीक है अगला कोश्चन देखिए निमनलिखित सब्दों में से किसी एक सब्द के दो अर्थ लिखे ठीक है यहां पर यह पर्याय वाची है जो आपको आतार है दो दो उसके बारे में लिखे ठीक है अगला कोश्चन में क्या पूछा हुआ है निमनलिखित वा है ठीक है ऐसा कोस्ट सुनियों पूछा जाता है कन्फूज करने की ठीक है जिसS इसकि कन्फ्यूज हो जाए और आंसवर गलत और सभी ऐसे अंस्वर गलत देते भी हैं जैसे यह दर दके सएंप से और कम खर्च करने वाला तो सबका ध्यान कंजूस पर ही जाएगा ठीक है लेकिन कंजूस नहीं होगा मितब्याई होगा क्योंकि एकदम से कम खर्च करने वाला है नहीं यह सैयम से कम खर्च करता है सैयम से खर्च करता है जहां जरूरत है वहाँ पर खर्च करता है इसलिए मितब् उसको कंजोस कहा जाएगा उपकार को मानने वाला उपकार को न मानने वाला कृतक्न होता है अगला कोश्चन निमलिखित में से किन्ही दो वाक्यों को सुध करके लिखो ठीक है आपको चार आफसें दिएगा हैं कि यहाँ पर दो नंबर मिलेंगे जैसे देखिये और राधा नृत्य कर रही हैं तो बिलकुल आपको सभी को पता चल रहा होगा लेकिन क्या होता है घबराहट में एकजाम में जब आप लोग ये कोश्चन मिलते हैं आप लोग घबराहट मे साथ उसकी मिश्टेक समझ में आजाएगी कृष्ण और राधान रित्य कर रहे हैं होगा ठीक है रही है नहीं होगा इसी तरह से सभी में आपको सही करना है कर रहे हैं क्रिश्ण और राधान रित्य कर रहे हैं होगा इसी तरह से आपको सभी में सही करना है तो यहां पर जो है सारे कोश्चन हमारे पूरे हो चुके हैं अब देखिए आगया रस ठीक है रस चंद अलंकार तो यहां पर आपको रस चंद अलंकार से लेबस की अनुसार ठीक है याद करना है तयार करना है कुछ दो एक रस आप काट सकते हो लेकिन आपको तयार करना पड़ेगा अगर अच्छे मार्क लाने है ठीक है और अगर ऐसे ही सत्तर अस्ती पे अटकना है फिर आप ऐसे ही छोड़ दो इधर उधर तो आपका काम हो ही जाएगा लेकिन अगर अच्छे मार्क लाने है तो फिर आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा तो यहां पर आपको अनुपरास अलंकार रोपक अलंकार दिया हुआ है आपको एक क पत्र लिखना है जो से लेबस में दिया हुआ है उसको एक बार देख लिजिए कि किस तरह का पत्र पूछा जाना है ठीक है उस तरह का पत्र आप पूछिए ठीक है आप देखो उसके बाद पत्र पूछा जाएगा आपको पत्र लिखना है जिसके लिए आपको 6 नंबर मिलेगा ठीक है निबंध यहाँ पर देख लेते हैं निबंध आपको सभी पर थोड़ा थोड़ा टॉपिक का पता होना चाहिए ठीक है कुछ ऐसे निबंध हैं जो हर साल पूछे जा क übrig पर निबंध आ तो आप यही निबंध माली जी तैयार करें हो तो वहां वारा चिपका सकते हो ठीक है ऐसे ही आपका के लिए है आगा अच्छे तैयार कर लो ठीक है तो चलिए वीडियो आपको कैसा लगा कम्यरूर मिलेगे सबसे ज the दिक्कत है तो कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छा लगा हो जानकारी की चीजे आपको समझ में आई हो तो फिर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें अपने दोस्तों को भी सेयर कर दीजिए का पहला मॉडल पेपर है और टाइम नजदिक आ गया है एक्जा करने बाद